नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन किसान मौसम खबर में आप सभी का स्वागत। मैं हूं मुकुल शर्मा। मौसम खबर में जानेंगे आने वाले दिनों में कहां होगी बारिश, कहां चलेंगी तेज हवाएं और कैसी रहेगी तापमान की स्थिति। साथ ही ऐसे मौसम में किसानों के लिए क्या है कृषि सलाह। लेकिन आइए सबसे पहले एक नजर डाल लेते हैं सुर्खियों पर। मंगलवार को केरल और कर्नाटक के तटीय इलाकों में तेज हवाएं चलने का अंदेशा। पचास से साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकती हैं तेज हवाएं। केरल में कल कहीं कहीं काफी भारी बारिश का अनुमान, तो मंगलवार को पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी इक्का दुक्का जगह तेज बारिश के आसार। और पश्चिम बंगाल के पहाड़ी इलाकों में धान में निराई का काम करे किसान, तो उत्तर पूर्वी ओडिशा में टमाटर की उन्नत किस्मों की लगाएं नर्सरी। और आइए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं मौसम की खास खबरों से। क्या कुछ खास रहेगा मौसम में ये आपको बता देते हैं। बात अगर की जाए कल यानी मंगलवार की, तो खासतौर से केरल और कर्नाटक के तटीय इलाकों में तेज हवाएं चलने का अंदेशा है। आपको बता दें हवाओं की रफ्तार पचास से साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रह सकती है। बुधवार को दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पूर्वी और पूर्वी मध्य अरब सागर में भी तेज हवाएं चल सकती हैं। मौसम विभाग द्वारा मछुआरों को सतर्क रहने की सलाह जारी की गई है। मंगलवार को केरल में कहीं कहीं काफी भारी बारिश का भी अनुमान है। वहीं पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी मंगलवार को इक्का दुक्का जगह तेज बारिश के आसार हैं। दो दिन उप हिमालय, पश्चिम बंगाल और सिक्किम में कहीं कहीं जोरदार बारिश का अनुमान जताया गया है। अरुणाचल प्रदेश, असम और मेघालय की अगर बात करें तो मंगलवार को यहां भी तेज बारिश हो सकती है। वहीं दो दिन मध्य महाराष्ट्र में इक्का दुक्का जगह बादल खूब बरसने की संभावना है। कर्नाटक, तमिलनाडु और पुडुचेरी में भी मंगलवार को कहीं कहीं तेज बारिश की संभावना जताई गई है। और आइए बात कर लेते हैं बारिश के अनुमान की। देश के किन किन हिस्सों में बारिश का अनुमान जताया गया है और कहां मौसम साफ बना रहेगा, जान लेते हैं इस रिपोर्ट में।
मौसम के हाल में सबसे पहले बात करते हैं उत्तर भारत के पहाड़ी इलाकों की। मंगलवार को जम्मू कश्मीर और लद्दाख में इक्का दुक्का जगह बरसात का अनुमान है। वहीं मंगलवार और बुधवार को उत्तराखंड में कहीं कहीं बारिश के आसार हैं। मंगलवार को हिमाचल प्रदेश में इक्का दुक्का जगह बारिश की संभावना है। वहीं अगले दो दिन पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में बारिश का अनुमान नहीं है, जबकि मंगलवार को पूर्वी उत्तर प्रदेश में कई स्थानों पर बारिश की संभावना बनी हुई है। साथ ही अगले दो दिन पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी कहीं कहीं बरसात के आसार हैं। मंगलवार को पूर्वी और पश्चिमी राजस्थान में इक्का दुक्का जगह बरसात का अनुमान है, जबकि अगले दो दिन पूर्वी भारत के गांगे पश्चिम बंगाल के कुछ इलाकों में बरसात के आसार हैं, जबकि मंगलवार और बुधवार को उप हिमालय पश्चिम बंगाल और सिक्किम के ज्यादातर इलाकों में बारिश की संभावना बनी हुई है। साथ ही मंगलवार को असम और मेघालय के अधिकतर जगहों पर बरसात के आसार बने हुए हैं। मंगलवार को अरुणाचल प्रदेश के ज्यादातर इलाकों में भी बरसात की संभावना है। वहीं दो दिन नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के कई हिस्सों में बरसात के आसार हैं। मंगलवार को बिहार और झारखंड के कुछ हिस्सों में बरसात का अनुमान है। साथ ही मंगलवार को ओडिशा में भी कुछ जगह बरसात की संभावना बनी हुई है। अगर मध्य भारत की बात करें तो मंगलवार और बुधवार को पूर्वी मध्य प्रदेश के कुछ इलाकों में बारिश की संभावना है। साथ ही मंगलवार को छत्तीसगढ़ में कुछ जगहों पर भी बरसात के आसार हैं। अगले दो दिन मध्य महाराष्ट्र के कई इलाकों में बारिश की संभावना है। वहीं अगले दो दिन कोंकण गोवा के ज्यादातर इलाकों में बरसात होने के आसार हैं। मंगलवार को गुजरात के इक्का दुक्का इलाकों में बारिश का अनुमान है। साथ ही मंगलवार और बुधवार को सौराष्ट्र और कच्छ में भी कहीं कहीं बरसात के आसार बने हुए हैं। दक्षिण भारत की बात करें तो मंगलवार और बुधवार को तटीय आंध्र प्रदेश में कुछ जगह बरसात का अनुमान है। साथ ही मंगलवार को तमिलनाडु और पुडुचेरी में भी कुछ जगह बारिश की संभावना है, जबकि अगले दो दिन कर्नाटक के तटीय इलाकों के ज्यादातर हिस्सों में बरसात के आसार हैं। मंगलवार और बुधवार को उत्तरी और दक्षिणी कर्नाटक के भीतरी हिस्सों में भी बारिश की उम्मीद है। अगले दो दिन केरल के ज्यादातर इलाकों में बारिश का अनुमान है। वहीं मंगलवार को अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कई जगह बरसात की संभावना है।
और आइए अब आपको बताते हैं पिछले चौबीस घंटों के दौरान देश के किन किन हिस्सों में बारिश दर्ज की गई। सबसे पहले अगर बात की जाए जम्मू कश्मीर और लद्दाख की, तो यहाँ ज़्यादातर इलाकों में बारिश हुई। गिलगित बल्तिस्तान और मुजफ्फराबाद में भी अधिकतर जगह बारिश दर्ज की गई। हिमाचल प्रदेश में भी कुछ जगह बारिश हुई। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और उत्तर प्रदेश में भी कहीं कहीं बादल बरसे। पश्चिमी राजस्थान की अगर बात करें तो यहाँ भी कहीं कहीं काफ़ी भारी बारिश हुई। वहीं मध्य प्रदेश में इक्का दुक्का जगहों पर तेज बारिश दर्ज की गई। बिहार और ओडिशा में भी कहीं कहीं झमाझम बारिश दर्ज हुई।
उप हिमालय पश्चिम बंगाल और सिक्किम में इक्का दुक्का जगह तेज बरसात हुई। असम और मेघालय की अगर बात करें तो यहाँ भी कहीं कहीं भारी बारिश दर्ज की गई। मध्य महाराष्ट्र और कोंकण गोवा में भी कहीं कहीं जोरदार बारिश हुई। मराठवाड़ा में भी इक्का दुक्का जगह तेज बारिश हुई। इसके अलावा केरल, तमिलनाडु और पुडुचेरी में भी कहीं कहीं भारी बारिश दर्ज की गई। कर्नाटक के तटीय इलाकों में इक्का दुक्का जगह काफी तेज बारिश दर्ज हुई। तेज हवाओं की अगर बात करें तो जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बल्तिस्तान और मुजफ्फराबाद में कहीं कहीं तेज हवाएं चलीं। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भी इक्का दुक्का जगह तेज हवाएं दर्ज की गईं। बात अगर हरियाणा, राजधानी दिल्ली और उत्तर प्रदेश की की जाए तो यहाँ भी कहीं कहीं तेज हवाएं दर्ज की गईं। और आइए अब मौसम खबर में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं तापमान की स्थिति की। सबसे पहले जान लेते हैं अधिकतम तापमान का हाल। मध्य महाराष्ट्र में आप देख सकते हैं कई जगह अधिकतम तापमान सामान्य के मुकाबले पाँच डिग्री सेल्सियस अधिक दर्ज किया गया। साथ ही पश्चिम मध्य प्रदेश में भी कहीं कहीं अधिकतम तापमान सामान्य के मुकाबले पाँच डिग्री सेल्सियस अधिक दर्ज हुआ। कोंकण गोवा में कई जगह अधिकतम तापमान सामान्य के मुकाबले तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस अधिक दर्ज किया गया। वहीं झारखंड में भी कई जगह अधिकतम तापमान की यही स्थिति नजर आई। उत्तराखंड की अगर बात करें तो ज्यादातर इलाकों में यहाँ तापमान डेढ़ से तीन डिग्री सेल्सियस अधिक दर्ज किया गया। जबकि अरुणाचल प्रदेश, असम और मेघालय में कुछ जगह अधिकतम तापमान सामान्य के मुकाबले तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस कम रहा। जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बल्तिस्तान और मुजफ्फराबाद में भी कुछ जगह अधिकतम तापमान सामान्य के मुकाबले डेढ़ से तीन डिग्री सेल्सियस कम दर्ज हुआ। देश के मैदानी इलाकों में सबसे ज्यादा तापमान मध्य महाराष्ट्र के सोलापुर में दर्ज किया गया। यहां अधिकतम तापमान रहा सैंतीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस। न्यूनतम तापमान की अगर बात की जाए तो आप देख सकते हैं गुजरात के ज्यादातर इलाकों में न्यूनतम तापमान सामान्य की तुलना में डेढ़ से तीन डिग्री सेल्सियस अधिक रहा। गांगे पश्चिम बंगाल में भी अधिकतर जगह न्यूनतम तापमान सामान्य की तुलना में डेढ़ से तीन डिग्री सेल्सियस अधिक दर्ज किया गया। छत्तीसगढ़ में कई जगह न्यूनतम तापमान आप देख सकते हैं डेढ़ से तीन डिग्री सेल्सियस ऊपर रहा। इसके अलावा तेलंगाना में भी तापमान की यही स्थिति नजर आई। वहीं उत्तराखंड में कुछ जगह न्यूनतम तापमान सामान्य के मुकाबले डेढ़ से तीन डिग्री सेल्सियस ऊपर दर्ज किया गया। तमिलनाडु, पुडुचेरी में भी कुछ जगह न्यूनतम तापमान की स्थिति डेढ़ से तीन डिग्री सेल्सियस नीचे दर्ज की गई। सबसे कम तापमान की अगर बात की जाए तो विदर्भ के चंद्रपुर में आप देख सकते हैं न्यूनतम तापमान बीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। तो जाना आपने बारिश, तेज हवा और तापमान का हाल। फिलहाल मौसम खबर में वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी आपको बताएंगे मौसम से जुड़ी कुछ खास जानकारी। आप बने रहिए दूरदर्शन किसान पर।
जानकारी जो किसानों के लिए हो लाभकारी, समस्याओं पर पड़ेगा समाधान भारी। कृषि की हर बात का ख्याल, कब कैसे की जाए बेहतर देखभाल, जानिए विशेषज्ञों के साथ। देखिए खेत खलिहान, सोमवार से शुक्रवार सुबह सात बजे DD Kisan पर।
गांवों और पिछड़े क्षेत्रों में सरकारी योजनाओं की जानकारी पहुंचा। देश में कौशल और क्षमता विकास कर ग्रामीणों को सामाजिक बदलाव और विकास से जोड़ने की दूरदर्शन किसान की पहल चौपाल चर्चा देखें सोमवार से शुक्रवार सुबह नौ बजे।
सहेजें कण कण को, सुंदर दें रूप रंग आकार, स्वस्थ जीवन रहे जमी पर, इंद्रधनुष हो साकार। देखिए प्रकृति की ओर, गुरुवार सुबह नौ बजकर तीस मिनट पर। तो ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत मौसम खबर में। ब्रेक पे जाने से पहले आपने जाना देश के किन हिस्सों में बारिश की संभावना बनी हुई है और बारिश के साथ साथ हम सभी जानते हैं फसलों में कई तरह के रोग और कीटों की भी संभावना प्रबल हो जाती है। इसके लिए ज़रूरी कि किसान लगातार अपने खेतों की निगरानी करते रहें और कहीं पर अगर पानी जमा हो रहा है तो उस पानी को अधिक मात्रा में जमा ना होने दें। अगर बात की जाए खासतौर से ओडिशा और पश्चिम बंगाल के किसानों की, वहाँ पर किसान कौन कौन से कृषि कार्य फिलहाल अभी कर सकते हैं, आइए जान लेते हैं इस रिपोर्ट में।
उत्तर पूर्वी ओडिशा के घाट इलाके में टमाटर की उन्नत किस्मों की नर्सरी लगाने का काम पूरा करें। नर्सरी लगाने के बाद उसके ऊपर पॉलीथीन का कवर लगाएं ताकि बारिश के पानी से बीजों को नुकसान ना हो। उत्तर पूर्वी ओडिशा के घाट इलाके में ही इस समय सब्जियों में फफूंद रोग का प्रकोप बढ़ सकता है। किसान इसकी निगरानी करते रहें और प्रकोप दिखाई दे तो कृषि विशेषज्ञ के परामर्श से जरूरी दवाओं का छिड़काव करें। मध्य ओडिशा में इस समय धान की फसल में रोग लगने की संभावना है। वहीं पश्चिमी ओडिशा के असमतल इलाकों में भी इस समय धान में रोगों का प्रकोप बढ़ सकता है। बचाव के लिए किसान कृषि विशेषज्ञ की सलाह लेकर दवाओं का छिड़काव करें।
पश्चिमी ओडिशा के असमतल इलाकों में ही कपास, मक्का, अरहर, मूंग, मूंगफली और गन्ने के खेतों में पानी जमा ना होने दे। पश्चिम बंगाल के पहाड़ी इलाकों के किसान धान में निराई का काम करें। इसके साथ ही यहाँ जिन इलाकों में सोयाबीन की बुआई को बीस से चालीस दिन हो चुके हो, वहाँ हाथों से निराई का काम करें। अगर सोयाबीन में अंकुरण की समस्या आ रही हो तो बीजोपचार के बाद फिर से बुआई करें। वहीं पश्चिम बंगाल के पुराने जलोढ़ इलाकों के किसान पच्चीस से तीस दिनों की हो चुकी सुगंधित धान के बीजों की रोपाई कर ले। अच्छी पैदावार के लिए बीस से पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर तीन से चार स्वस्थ बीजों की रोपाई करें। गांगे पश्चिम बंगाल के किसान सब्जियों, दलहनी फसलों, मक्का और नर्सरी से पानी निकालने की उचित व्यवस्था करें। इसके साथ ही यहाँ के किसान इस समय किसी भी प्रकार का छिड़काव का काम भी ना करें। गांगे पश्चिम बंगाल में ही इस समय धान में कीटों का प्रकोप बढ़ सकता है। अगर प्रकोप दिखाई दे तो विशेषज्ञों की सलाह से दवाओं का छिड़काव करें।
और आइए अब आगे बढ़ते हैं, आज की फसल में बात करते हैं खासतौर से पत्ता गोभी की। अगर आप इसकी खेती करना चाहते हैं, आपको किन किन बातों का ख्याल रखना होगा। ना सिर्फ आप समय से इसकी बिजाई या रोपाई करें, बल्कि आने वाले समय में जो प्रबंधन है वो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। किस तरह का प्रबंधन अपनाकर आप अच्छी उपज ले सकते हैं, जान लेते हैं इस रिपोर्ट में।
ये समय पत्ता गोभी की बुआई के लिए काफी बेहतर है। पत्ता गोभी की बुआई सितंबर से नवंबर तक की जा सकती है। किसान पूसा मुक्ता किस्म लगा सकते हैं। इस किस्म की बुआई पूरे भारत में किसी भी इलाके में की जा सकती है। इस किस्म की एक हेक्टेयर में बुआई करने पर तीन सौ क्विंटल तक की पत्ता गोभी ली जा सकती है। इस किस्म की पत्ता गोभी आकार में मध्यम, चपटी और गोल होती है। इसके पत्ते हल्के हरे रंग के होते हैं। पत्ते के किनारे लहरदार होते हैं। पत्ता गोभी की ये किस्म बुआई के सत्तर से पचहत्तर दिनों बाद तैयार हो जाती है। इसके अलावा किसान गोल्डन एकड़ किस्म भी लगा सकते हैं। पत्ता गोभी की ये किस्म भी सभी क्षेत्रों के लिए उपयुक्त है। बुआई के साठ से पचहत्तर दिनों में तैयार हो जाती है। एक हेक्टेयर में लगाने पर दो सौ से दो सौ चालीस क्विंटल तक उपज ली जा सकती है। ये छोटे आकार की लेकिन ठोस होती है। इसके अलावा पूसा बंद गोभी संकर एक किस्म भी लगाई जा सकती है। ये किस्म जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश में लगाने के लिए उपयुक्त है। एक हेक्टेयर में इसकी साढ़े तीन सौ से चार सौ क्विंटल तक की उपज ली जा सकती है। इसके बंद गोल, ठोस, हरे और बाहरी पत्तियों से लहरनुमा ढके हुए होते हैं। बुआई से पहले खेतों को जोतकर अच्छी तरह तैयार कर लें। खरपतवार को पूरी तरह से साफ कर लें। एक हेक्टेयर में बिजाई के लिए चार सौ से पाँच सौ ग्राम बीज काफी रहेंगे।
बुआई के समय कतार से कतार की दूरी पैंतालीस से पचास सेंटीमीटर और पौध से पौध की दूरी तीस से चालीस सेंटीमीटर रखें। बुआई के तुरंत बाद पहली सिंचाई कर दें। इसके बाद सात से दस दिन के अंतराल पर सिंचाई करें। खरपतवार पर काबू के लिए दो बार निराई करें। इसमें सूंडी और हीरक पृष्ठ पतंगा का खतरा हो सकता है। इससे बचाव के लिए स्पाइनोसेड दवा की दो मिलीलीटर यानी दो छोटे चम्मच मात्रा को दस लीटर पानी में मिलाकर प्रभावित जगह पर छिड़काव करें। ध्यान रखें कि मौसम साफ रहने पर ही दवा का छिड़काव करें।
और आइए अब आपको बताते हैं मौसम के लिहाज से और किन किन बातों का ख्याल आपको रखना होगा। बात अगर उत्तर पूर्वी बिहार की हम करें तो यहाँ पर जलौड़ इलाके में धान की निराई का काम किसान कर सकते हैं। साथ ही मध्य प्रदेश में बैंगन और लाल मिर्च की नर्सरी भी आप तैयार कर लें। उत्तर पूर्वी बिहार में ही खेतों में पाँच सेंटीमीटर जल स्तर बनाए रखें। इस समय धान में आपको बता दें खैरा रोग का प्रकोप बढ़ सकता है। आप लगातार निगरानी करते रहें और किसान न सिर्फ निगरानी करें बल्कि इसके साथ साथ कृषि विशेषज्ञ से सलाह लेकर आप छिड़काव भी दवा का कर सकते हैं। उत्तर पूर्वी बिहार में ही अरहर की बुआई का काम किसान पूरा कर लें। उत्तर पश्चिम बिहार में भी ये मौसम अरहर की बुआई के लिए अनुकूल है। मौसम साफ रहने पर किसान अरहर की बुआई करें। अरहर की बुआई इस महीने के मध्य तक जरूर कर लें। अरहर में पूसा नौ और सरज जैसी किस्मों का चयन आप कर सकते हैं। और इसी के साथ ही मौसम खबर में वक्त हो चला एक और छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी आपको बताएंगे मौसम से जुड़ी कुछ खास जानकारी। आप देखते रहिए दूरदर्शन किसान।
क्या आप किसी बीमारी से परेशान हैं? चाहते हैं डॉक्टर की सलाह? तो हम हैं आपके साथ, बताएंगे आपको जीने की राह। समस्याएं आपकी, समाधान देश के मशहूर विशेषज्ञों के। घर बैठे बात करें देश के जाने माने डॉक्टरों से। हमारे लाइव प्रोग्राम स्वस्थ किसान में हर शनिवार शाम छह बजे से सात बजे तक। बीमारियों से कैसे बचेगी फसल, मवेशियों की मुश्किलों का क्या है हल? कहां से लाएं बीज, कितनी लगेगी खाद? किसानों के हर फोन का विशेषज्ञ देंगे जवाब। देखिए हेलो किसान लाइव सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे।
ये कामयाबी है अन्नदाता की, ये कहानी है खेत और खलिहानों की। कैसे करें अपने पशुओं की देखभाल, जानिए गांव-गांव के किसानों का हाल। देखिए गांव किसान सोमवार से शुक्रवार दोपहर बारह बजे सिर्फ DD Kisan पर। ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत मौसम खबर में। अब चलिए आपको बताते हैं मौसम के लिहाज से और किन किन बातों का ख्याल आपको रखना होगा। खासतौर से झारखंड की अगर बात करें तो यहाँ पर किसान पश्चिमी पठारी इलाके में मूंग और उड़द की फसल तैयार कर सकते हैं। फसल तैयार लगभग हो चुकी है और इसको नुकसान से बचाने के लिए आप सही समय पर इसकी कटाई जरूर करें। कटाई के बाद फसल को सुरक्षित जगह पर रखें और धूप लगने के बाद इसकी गहाई कर सकते हैं। झारखंड के पश्चिमी पठारी इलाके में ही खेतों में पानी जमा ना होने दें। पश्चिमी झारखंड में सरसों, आलू और मटर लगाने के लिए बीजों की व्यवस्था जरूर करें। यहीं टमाटर, फूलगोभी और पत्तागोभी की रोपाई भी किसान शुरू कर सकते हैं। मध्य और उत्तर पूर्वी झारखंड के पठारी इलाकों में कुल्थी की उन्नत किस्मों की किसान बुआई कर लें। साथ ही यहाँ आलू की रोपाई और टमाटर, पत्ता गोभी और फूलगोभी की भी बुआई की जा सकती है। सब्जियों की बुआई से पहले बीजोपचार जरूर करें। मध्य और उत्तर पूर्वी झारखंड में धान को कीट और रोग से बचाएं। और चलिए अब आपको बताते हैं आने वाले दो दिन क्या कुछ खास रहेगा मौसम में। अगर बात की जाए यहाँ पर उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की तो कल यहाँ पर कहीं कहीं बिजली चमकने के साथ ही तेज हवाएं चलने की संभावना है। दो दिन बिहार और झारखंड में भी बिजली चमकने के साथ ही तेज हवाएं चल सकती हैं।
मंगलवार को असम और मेघालय में कहीं कहीं तेज हवाएं चलने का अनुमान है। कर्नाटक, मध्य महाराष्ट्र, कोंकण, गोवा में भी मंगलवार को कहीं कहीं बिजली चमकने के साथ ही तेज हवाएं चलने की संभावना है। केरल की अगर बात करें तो कहीं कहीं यहां पर काफी भारी बारिश का अनुमान मंगलवार के लिए जताया गया है। पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी मंगलवार को इक्का दुक्का जगह तेज बारिश के आसार हैं। दो दिन उपहिमालय, पश्चिम बंगाल और सिक्किम में कहीं कहीं जोरदार बारिश का अनुमान है। अरुणाचल प्रदेश, असम और मेघालय की अगर बात करें तो मंगलवार को यहां तेज बारिश हो सकती है। दो दिन मध्य महाराष्ट्र में भी इक्का दुक्का जगह बादल खूब बरसने की संभावना है। कर्नाटक, तमिलनाडु और पुडुचेरी में भी मंगलवार को कहीं कहीं तेज बारिश की संभावना जताई गई है। और आइए मौसम खबर में चलते चलते नजर डाल लेते हैं प्रमुख शहरों के तापमान पर। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में बस इतना ही। मौसम की ताज़ा जानकारी और कृषि सलाह के साथ फिर होंगे हाजिर। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।